Hello everyone, welcome to wifistudy which a part of Unacademy group. दोस्तों railway group D exam 2022 के लिए एक और नया प्रैक्टिस सेट मैं लेके आ गया हूं। तो आप इस प्रैक्टिस सेट को भी पूरा एंड तक देखिएगा और अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ में भी ज़रूर शेयर करिएगा। यहाँ पे दोस्तों टेलीग्राम का नेम है सौरभ मलिक ऑफिशियल, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस टेलीग्राम पे आपको डेली स्पेशल क्लासेस के लिंक मिल जाते हैं। डेली मेरी स्पेशल क्लासेस दोस्तों दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे होती है। प्लस Subscription के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको तब मिलते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करते हैं और कोड यूज करते हैं दोस्तों STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाता है सभी कैटेगरीज में। अभी ट्वेंटी परसेंट का ऑफ दोस्तों ट्वेंटी नाइन जुलाई को एंड हो रहा है, तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप कोई भी Subscription ज्वाइन करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट का ऑफ आपको मिल जाएगा अभी, ठीक है। ये बेस्ट ऑफर है और प्राइस भी हाइक होने वाला है, तो जब तक आपके प्राइस बढ़ेंगे उससे पहले पहले आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों टारगेट दिसंबर बैच एसएससी सीजीएल एग्ज़ाम के लिए 28 जुलाई से आपका स्टार्ट हो रहा है ऑन अनअकैडमी, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी अंतिम प्रार बैच जो group d के लिए है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा complete batch on general studies ये भी 28 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। शिखर बैच एसएससी सीएचएसएल के लिए 28 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, इसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये सभी कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस और आइकॉनिक दोनों के लिए ही कोड STUDY10 रहेगा। आइकॉनिक के फीचर है priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी आप डिटेल में देख सकते हैं। Test series free of cost है सारी, देख सकते हैं। आप लाइव क्लास के दौरान रेज हैंड करके अपने डाउट पूछ सकते हैं, आफ्टर लाइव क्लास भी अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरे एंड तक देखिएगा।
दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? देखिए अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों नाइन खिलाड़ी होते हैं दोस्तों खो खो में। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ खो खो की दोस्तों, तो खो खो महाराष्ट्र भारत में आविष्कार किया गया एक लोकप्रिय टैग गेम है। दोस्तों इसमें अगर मैं बात करूँ, देखिए एक और टैग गेम आता है, यह भारतीय उपमहाद्वीप में दो सबसे लोकप्रिय पारंपरिक टैग के खेलों में से एक है। दूसरा दोस्तों कबड्डी होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? <clears throat> तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो 1761 हो जाएगा। तो जो पानीपत की तीसरी लड़ाई है वो 1761 में हुई थी। पानीपत की तीसरी लड़ाई 14 जनवरी 1761 को दिल्ली के उत्तर में पानीपत में मराठा साम्राज्य और अहमद शाह दुरानी की हमलावर अफगान सेना के बीच हुई थी। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, 2022 एएफसी महिला एशियाई कप की मेजबानी किस देश द्वारा की जाएगी?
तो ए एफ सी दोस्तों क्या है ये? ये है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन और इसकी जो मेज़बानी होगी दोस्तों वह आपकी होने वाली है भारत में, इंडिया में। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। देखिए ये ए एफ सी का दोस्तों जो संस्करण होगा महिला एशियाई कप का, तो ए एफ सी महिला एशियाई कप का ये बीसवां संस्करण होगा जो एशिया में चौथा अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट है और जो एशियाई फुटबॉल परिसंघ में महिलाओं की राष्ट्रीय टीमों द्वारा आयोजित किया जाता है और इसकी मेज़बानी अब की बार भारत करेगा। यह आपको याद रखना है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लोकसभा के सत्रहवें और वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो अभी वर्तमान में तो इस क्वेश्चन का जो दोस्तों राइट आंसर होने वाला है, लोकसभा के सत्रहवें और वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो ओम बिरला हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, ओम बिरला एक भारतीय राजनीतिज्ञ है और जो लोकसभा के सत्रहवें और वर्तमान अध्यक्ष हैं। वे राजस्थान में कोटा बूंदी निर्वाचन क्षेत्र के लिए संसद सदस्य भी हैं दोस्तों, ये आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, वॉर एंड पीस किसके द्वारा लिखा गया उपन्यास है? वॉर एंड पीस दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, लियो टॉलस्टॉय, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ वॉर एंड पीस रूसी लेखक लियो टॉलस्टॉय का एक उपन्यास है जिसे 1869 में प्रकाशित किया गया था। ठीक है, और इसे टॉलस्टॉय की बेहतरीन साहित्यिक उपलब्धियों में से एक माना जाता है और यह विश्व साहित्य के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रशंसित काली बनी हुई है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, भारत में कितने महाजनपद है दोस्तों? तो भारत में दोस्तों कितने महाजनपद है, ये 16 इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। चलिए जी अगला क्वेश्चन है, देखिए महाजनपद दोस्तों जो है, जो महाजनपद है वो 16 राज्यों का या कुली कुलीन गणराज्य थे जो उत्तरी शहर भारत में दूसरी सैकड़न अवधि के दौरान छठी से चौथी शताब्दी ईस्वी पूर्व तक मौजूद थे। ये मतलब था होगा सॉरी यहाँ पे है लिखा है। और वे जैन धर्म के एक सूत्र के अनुयायी थे, सोलह महाजनपद, ये आप लोगों को याद रखना है। भारत के पहले आम चुनाव के बाद किस वर्ष में पहली लोकसभा का गठन किया गया था दोस्तों? <clears throat> इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दैट इज़ ऑप्शन बी 1952 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों उन्नीस सौ बावन में, है ना, भारत के पहले आम चुनाव के बाद 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को पहली लोकसभा का गठन किया गया था। पहली लोकसभा पाँच वर्ष के अपने पूर्ण कार्यकाल तक चली और 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को भंग कर दी गई थी। इस लोकसभा का पहला सत्र दोस्तों 13 मई उन्नीस सौ बावन को शुरू हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, डेबिट कार्ड के सामने के भाग पर कितने अंक होते हैं? तो देखिए डेबिट कार्ड के सामने के आ, अंक जो होते हैं दोस्तों वो 16 होते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए डेबिट कार्ड एक भुगतान कार्ड है, ये आप सभी लोग जानते हैं। डेबिट कार्ड से हम पैसे निकाल सकते हैं डेबिट कार्ड से, है ना, और पैसे ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं, जो किसी उपभोक्ता की चेकिंग खाते से यानी कि सेविंग खाते से सीधे खरीद के लिए भुगतान कर सकता है, पैसे कटवा सकता है। डेबिट कार्ड के सामने के हिस्से में सोलह अंक होते हैं और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ पहले छः अंक की तो दो, दोस्तों पहले छः अंक इसमें पहचान संख्या होती है और द, दस जो अंक बाकी के बचे हैं वो धारक का यूनिक खाता संख्या होती है। ये चीज़ आप इसमें देख सकते हैं, यानी कि पहले छः जो होते हैं वो बैंक के लिए होते हैं और दस अंक होते हैं हमारा आ, खाता नंबर उसमें, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, क्यूरियोसिटी रोवर किस ग्रह की खोज के लिए भेजा गया था? दोस्तों ये भेजा गया था, बिल्कुल right answer is Mars, option हो जाएगा ए राइट आंसर, ठीक है। क्यूरियोसिटी एक कार के आकार का मार्स रोवर है जिसे नासा के मार्स साइंटिस्ट लेबोरेटरी मिशन के हिस्से के रूप में गेल क्रेटर का पता लगाने के लिए डिज़ाइन किया गया था, जो कि 16 नवंबर 2011 को दोस्तों कैंप कैनवेरल से क्यूरियोसिटी शुरू की गई थी और 6 अगस्त 2012 को गेल के अंदर पर उतारा गया था। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, डिओड्रेंट में एंटी सर्पिरेंट के रूप में किस धातु का उपयोग किया जाता है? दोस्तों इसका ये यूज किया जाता है एल्युमिनियम का, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अशरफ गानी किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो देखिए अशरफ गानी किस देश के राष्ट्रपति थे, सॉरी ये यहाँ पे था कर लेना क्योंकि ये क्वेश्चन भी अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आप लोगों को पता होना चाहिए। अशरफ गानी दोस्तों अफगानिस्तान के राष्ट्रपति थे, तो यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोन्टांगू चेम्सफोर्ड सुधार किस वर्ष शुरू किए गए थे? तो मोन्टांगू चेम्सफोर्ड सुधार किस वर्ष शुरू की, शुरू किए गए थे दोस्तों? 1919 इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा।
सबसे ज़्यादा बार केंद्रीय बजट किसने पेश किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा सबसे ज़्यादा बार केंद्र बजट दोस्तों आ, पेश किया है मोरारजी देसाई ने। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए इन्होंने आठ वर्ष वार्षिक और दो अंत अंतरिम बजट के साथ मोरारजी देसाई वित्त मंत्री हैं जिन्होंने अब तक अधिकतम बजट पेश किए हैं। ठीक है, तो यह आपको याद रखना है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में देवनागरी लिपि में हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में वर्णित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों जो राइट आंसर रहेगा वह आपका हो जाएगा आर्टिकल 343। ठीक है, यानी कि right answer is option A हो जाएगा। ठीक है, चलिए दोस्तों रा डे सेकंड होगा ये। परमाणु सक्षम क्रूज मिसाइल किस देश द्वारा लॉन्च की गई थी? तो ये जो दोस्तों मिसाइल है ये लॉन्च की गई थी, बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पाकिस्तान द्वारा, यानी कि option A is the right answer. ये जो मिसाइल है दोस्तों ये एक पाकिस्तान की लंबी दूर की परमाणु क्षमता वाली क्रूज मिसाइल है और जो कि तेईस मार्च 2017 को पहली बार सार्वजनिक रूप से पाकिस्तान दिवस सैन्य परेड का अनावरण किया था, उसमें ये आ, पेश की गई थी। इसकी जो रेंज है इस मिसाइल की वो 550 किलोमीटर है। कई बार एग्जाम में आ जाता है रेंज, तो वैसे आप याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है विश्व जल दिवस हर साल खालिस्तान पर मनाया जाता है दोस्तों, तो जल्दी से आंसर बताइए। विश्व जल दिवस खाली स्थान पर मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है दोस्तों 23 मार्च को, यानी सॉरी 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 22 मार्च को। ठीक है, तो 22 मार्च इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। विश्व जल दिवस एक वार्षिक संयुक्त राष्ट्र का पालन दिवस है जो मीठे पानी के महत्व पर प्रकाश डालता है और मीठे पानी के संसाधनों के स्थायी प्रबंध की वकालत करने के लिए इस दिन का उपयोग किया जाता है दोस्तों। 22 मार्च को मनाया जाता है, ये आप लोगों को बस याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, ESPN की महिला sport person of the year award 2020 किसने जीता? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल पीवी सिंधु ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, मोर का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो what is the scientific name of peacock? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बिल्कुल सही है, पावो क्रिस्टेटस, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। भारतीय मोर दोस्तों, जिसे आम मोर भी कहा जाता है, वो भारतीय उपमहाद्वीप का मूल निवासी है और एक मोर प्रजाति है ये, ठीक है। इसका वैज्ञानिक नाम पाओ के क्रिस्ट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस भारतीय राज्य में स्थित है? दोस्तों ये स्थित है कहाँ पर? बिल्कुल सही आंसर किया है असम में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान पूर्वी उत्तर भारतीय राज्य असम में एक संरक्षित क्षेत्र है। इसके पास भारतीय वन सिंह वाले गैंडे की दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है दोस्तों। ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लाला लाजपत राय की आ, किस बैंक के संस्थापक थे? तो जल्दी से आंसर बताइए, लाला लाजपत राय किस बैंक के संस्थापक थे? तो जल्दी से आंसर बताइए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पंजाब नेशनल बैंक, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, Punjab National Bank is the right answer. देखिए पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना पंजाब केसरी लाल लाला लाजपत राय ने 12 अप्रैल अट्ठारह को की थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली भारत में है। तो यह आपको याद रखना है। तो गाइस देखिए, लाला लाजपत राय किस बैंक के संस्थापक थे? पंजाब नेशनल बैंक के, ठीक है ना। इन्होंने पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना पंज, पंजाब केसरी लाला लाजपत राय ने 12 अप्रैल अट्ठारह में की थी। 12 अप्रैल अट्ठारह सौ पिचानवे में की थी, ठीक है। और इसका जो मुख्यालय दोस्तों वो नई दिल्ली में है। चलिए नेक्स्ट, और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो Special Classes हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.